ओम शांति। आज 16 दिसंबर 2023, आज की साकार मुरली रंगीन बड़े बड़े अक्षरों में पढ़ें, सुने और मंथन करें। आज की मुरली का सार, मीठा मीठा बाबा कहते मीठे बच्चे, अविनाशी सर्जन से कुछ भी छिपाना नहीं। अविनाशी सर्जन से कुछ भी छिपाना नहीं। अवज्ञा हो, मतलब कोई कहना नहीं माना आपने बाबा का, तो क्षमा लेनी है, बाबा से क्षमा मांगनी है, करता नहीं है क्षमा, ये भी याद रखना है। मतलब क्षमा मांगते वक्त याद रखना है कि बाबा मुझे सजा से क्षमा नहीं करेगा, सजा से बचा नहीं सकता, परंतु फिर क्षमा मांगने का मतलब है कि मैं अब के बाद नहीं करूंगा। साथ में प्रॉमिस करना है। जब आप ये प्रॉमिस करेंगे तो आगे के लिए बच जाएंगे, आगे के लिए बच जाएंगे, क्योंकि बाबा से क्षमा मांगने का मतलब है कि आपको अपनी गलती समझ में आ गई है। जब गलती समझ में आ गई है तो आगे ना करने का वायदा भी साथ में कर दो ना। यदि आप वायदा नहीं करते हैं, आप दृढ़ संकल्प अपने में नहीं लेते हैं, आप वो गलती करते ही जा रहे हैं, तो फिर क्षमा मांगने का मतलब क्या हुआ? क्या मतलब हुआ क्षमा मांगने का? नहीं तो बोझ चढ़ता जाएगा, क्योंकि आप गलतियां करते जाएंगे और पापों का बोझ क्या है आपके ऊपर चढ़ता जाएगा, निंदक बन पड़ेंगे। फिर दुनिया कहेंगे ये हैं भगवान के पास पढ़ने वाले बच्चे, देखो इनके कर्म ये हैं, इनके कर्म ये हैं। तो क्या करेंगे वो? बाबा का नाम बाला करेंगे कि बाबा का नाम डुबोएंगे?
नाम बदनाम कर दो।
प्रश्न, सच्ची कमाई का आधार क्या है? उन्नति में विघ्न क्यों पड़ते हैं? दो प्रश्न है। सच्ची कमाई का आधार क्या है? उन्नति में विघ्न क्यों पड़ते हैं? उत्तर, सच्ची कमाई का आधार है पढ़ाई। सच्ची कमाई का आधार क्या है? पढ़ाई।
अगर पढ़ाई ठीक नहीं तो सच्ची कमाई कर नहीं सकते। यदि पढ़ाई आपकी ठीक नहीं है तो आप सच्ची कमाई कर नहीं सकते किसी भी तरीके से।
नहीं।
पढ़ाई ठीक कैसे होगी?
श्रीमत
पढ़ते वक्त स्वयं को आत्मा समझकर परमात्मा से पढ़ रहे हैं, तब है सच्ची पढ़ाई का विधि। पढ़ाई कमाई, सच्ची कमाई, पढ़ाई ठीक नहीं है, किससे पढ़ रहे हैं हम पता ही नहीं है, कौन पढ़ रहा है ये पता नहीं है, कौन पढ़ा रहा है ये पता नहीं है, तो वो पढ़ाई फिर होगी नहीं। पहला आधार यह है कि पढ़ाने वाला कौन और पढ़ने वाला कौन, ये ठीक होगा तो पढ़ाई भी ठीक होगी। और फिर जिसको ये समझ में आ जाए कि भगवान आके पढ़ा रहा है, अब वो कभी गफलत नहीं कर सकता, कहना ना माने ये हो नहीं सकता।
नहीं।
उन्नति में विघ्न तभी पड़ता है जब संग ठीक ना हो। हमें गलत संगत में बैठ गए हैं तो हम कहना कैसे मानेंगे? हमें गलत संगत में बैठने से ही तो बाबा ने रोका है। गलत संगत कौन सी है, कैसे पता लगेगा कि ये गलत संगत है?
संग दोष में बैठ जाते हैं।
क्या होता है, कैसे पता लगा कि ये गलत संगत है?
उल्टी सीधी बातें सुनाते हैं।
हैं जी,
दुनिया की बातें इधर उधर की।
जो बाबा की बात नहीं सुनाता वो गलत संगत, जो बाबा का कहना नहीं मानता, जो बाबा की बात पर नहीं चलता, जो बाबा से अलग बात बता रहा है, कुछ भी बता रहा है, वो गलत। लाइन खत्म कर देता है बाबा। ढेर सारी बातें सोचने की जरूरत नहीं। जो बाबा की बात ही नहीं कर रहा, जो बाबा का ज्ञान नहीं सुना रहा, ज्ञान की बात नहीं कर रहा, उस पर चर्चा नहीं कर रहा, तो वो समझ लो कि वो क्या है, गलत संगत है। चाहे वो माँ हो, चाहे वो बाप हो, चाहे वो टीचर हो, तो चाहे कितना भी प्यारा हो, वो हमारे संग में रहने वाला नहीं है। हमने हमेशा उसको अपना साथी बनाना है, छोड़ नहीं देना है, परंतु समझ लेना है कि इसकी बात हमने नहीं माननी है।
सुननी नहीं है।
हाँ, माननी नहीं है। सुनेंगे तो सही, साथ रहेंगे, सुनेंगे तो सही, परंतु मानेंगे हम बाबा की ही बात, क्योंकि बाबा जो है ना इससे श्रेष्ठ है। चाहे वो माँ है, चाहे वो बाप है, चाहे पति है, चाहे पत्नी, कोई भी है, क्योंकि परमात्मा से श्रेष्ठ सलाह मेरे को कोई भी नहीं दे सकता। तब है समझो संग हमारा ठीक।
कहा भी जाता है संग तारे कुसंग डुबोए। अच्छा संग सिर्फ एक ही है, बाकी तो सारे क्या हैं? सारे कुसंग हैं। बाकी तो सारे क्या हैं? कुसंग है। जितने भी देह के इस संसार में रहने वाले हैं सब गलत संगत है। तो हमें अपने आप को बहुत अच्छी तरह ये बात समझानी है, तब समझो कि हमारी पढ़ाई ठीक है। संग खराब होगा तो पढ़ेंगे, पढ़ेंगे फिर वो कहेगा रोज आना पागल हो गया है, मुरली सुनने चला जाता है ठंड में, बीमार हो जाएगा, मर जाएगा, मत जा, आराम से रजाई में बैठा।
आज तो आज मत जाना, जुकाम हो रहा है।
जी नहीं जाए मत कर, आज का क्या,
क्या जरूरत?
हाँ क्या जरूरत है। घर में मुरली आ रही है, टेलीविजन पे मुरली आ रही है, मोबाइल पे मुरली आ रही है, बेड पे बैठ करके सुन लो, ठीक है ना। तो इस प्रकार से वो क्या करेगा, छुट्टी कर लेगा, नापास हो जाएंगे। संग ही एक दो को रसातल में पहुंचा देता है। ये गलत संग जो है ना क्या करता है, रसातल किसे कहते हैं? पाताल। रसातल कहते हैं पाताल को। पाताल में पहुंचा देगा, एकदम आपके चरित्र का बेड़ा गर्क कर देगा, नीचे चले जाएंगे, बॉटम में चले जाएंगे।
गरक
अंग्रेजी में रसातल का अर्थ है बॉटम, एकदम आप तले में चले जाएंगे,
घोड़े से भी ना मिले।
फिर कहां मिलेंगे? इसलिए संग दोष से तुम बच्चों को बहुत बहुत संभाल करनी है।
आएंगे तो फिर इसी बात
हाँ जी,
आएंगे तो फिर यहीं कहाँ जाएंगे?
हाँ,
फिर फोन आएगा, ये चला
आए से बस जाके पद तो कम हो गया, जितना समय तक नहीं आए उतने समय के लिए पद तो खत्म हो गया ना। गीत, तू प्यार का सागर है, तेरी एक बूंद के प्यासे हम।
सुधरेगा तो नहीं फिर
ओम शांति। बेहद के बाप की महिमा बच्चे करते हैं, ये है भक्ति मार्ग की महिमा। तुम सपूत बच्चे अभी सम्मुख में बाप की महिमा करते हो, समझते हो बेहद का बाप आकर हमको ज्ञान दे स्वर्ग का मालिक बना रहे हैं, स्वर्ग का मालिक बना रहे हैं। क्योंकि ज्ञान का सागर वही है, गॉड में नॉलेज है, उसको कहते हैं गॉडली नॉलेज, उसे कहते हैं गॉडली नॉलेज। परमपिता परमात्मा नॉलेज देने वाला है किसको?
और
बच्चों को। जैसे तुम्हारी मम्मा पर गॉडेज ऑफ नॉलेज नाम रखा हुआ है, तो जब वे जगत अम्बा गॉडेज ऑफ नॉलेज है तो उनके बच्चों में भी वही नॉलेज होगी। वो ज्ञान की देवी है तो उसने बच्चों को भी ज्ञान दिया होगा ना, उनके बच्चों में भी वही नॉलेज होगी। गॉडेज ऑफ नॉलेज सरस्वती को गॉड, सरस्वती को गॉड नॉलेज देते हैं। सरस्वती को कौन देता है ज्ञान? गॉड देता है। गॉडेज नॉलेज का मतलब है कि भगवान का ज्ञान किसके पास है? सरस्वती के पास है। सरस्वती भगवान नहीं,
गॉड
सरस्वती के पास भगवान का ज्ञान है। गॉडेज ऑफ नॉलेज भगवान की ज्ञान की नॉलेज देने वाली, भगवान का ज्ञान देने वाली, उसके पास भगवान का ज्ञान है, वो आकर हमें ये देती है। परंतु किस द्वारा देते हैं?
ब्रह्मा
भाई सरस्वती को ये ज्ञान मिला, भगवान ने ज्ञान दिया, कहां से दिया, कैसे दिया, कब दिया? ये बड़ी ही समझने की बातें हैं। तो हम तो समझते हैं ना, कैसे दिया शिव बाबा ने सरस्वती को ज्ञान? ब्रह्मा बाबा के तन का आधार लेकर सबको आकर पढ़ाते हैं। दुनिया नहीं जानती कि जगत अंबा कौन है। तो कौन है जगत अंबा?
मम्मा
जगत अंबा प्रजापिता ब्रह्मा, बड़ी माँ।
और छोटी बात है।
ये माँ भी है तो ये बाप भी है, ये मेल भी है तो ये फीमेल भी है।
धीमे सारा काम
परंतु ये दुनिया वाले नहीं जानते। दुनिया वाले समझते हैं जगदम्बा सरस्वती, जगदम्बा सरस्वती या जगदम्बा दुर्गा। ये तो बच्चे जानते हैं। जगत अंबा तो एक ही होगी, नाम बहुत दे दिए हैं। मनुष्य तो ये जानते नहीं कि ये प्रजापिता ब्रह्मा की मुख वंशावली सरस्वती है। पुष्कर में रहने वाले ब्राह्मण अपने आप को कहते हैं कि हम ब्रह्मा की मुख वंशावली हैं, परंतु ये नहीं जानते क्या मुख वंशावली कैसे, हमें कैसे पैदा किया, ये उन विचारों को पता नहीं। ऐसे मुंह से निकालकर खड़ा कर दिया था।
उनको नॉलेज देने वाला गॉड फादर है। सृष्टि चक्र कैसे फिरता है, ये नॉलेज गॉड फादर देते। सृष्टि चक्र कैसे फिरता है, ये नॉलेज गॉड फादर देते हैं। बाप ने नॉलेज दी बच्चों को, सरस्वती को कैसे मिली? सरस्वती को कैसे मिली? जरूर प्रजापिता ब्रह्मा की मुख वंशावली है। तो परम पिता परमात्मा जो ज्ञान का सागर है, उसने इस मुख द्वारा सरस्वती को ज्ञान दिया होगा, वही ज्ञान फिर औरों को भी दिया होगा। गॉड फादर पढ़ाते हैं तो जरूर गॉड फादर के बच्चे मास्टर गॉड हुए ना। गॉड फादर पढ़ाते हैं तो जरूर गॉड फादर के बच्चे मास्टर गॉड फादर हुए ना। इसलिए नाम रखा हुआ है गॉडेज ऑफ नॉलेज। बच्चे ये जानते हैं कि हम और हमारी मम्मा, हम और हमारी मम्मा नॉलेज ले रहे हैं। जगदम्बा भी, जो छोटी जगदम्बा है वो भी नॉलेज ले रही है, हम भी नॉलेज ले रहे हैं शिव बाबा के द्वारा, वाया
ब्रह्मा बाबा
ब्रह्मा के द्वारा, बड़ी माँ के द्वारा, ज्ञान सागर के द्वारा, ज्ञान सागर शिव बाबा के द्वारा, जिसको ही गीता का भगवान कहा जाता है। भगवान तो एक ही है, कोई देवता या मनुष्य भगवान नहीं हो सकता।
नहीं हो
सारी लाइन काट दी, किसी का नाम कोई लेना चाहे बीच में नहीं ले। कोई देवता या भगवान मनुष्य भगवान नहीं हो सकता। अब गॉडेज ऑफ नॉलेज है तो कौन सी नॉलेज होगी? राजयोग की नॉलेज होगी। इस सहज राजयोग की नॉलेज से गॉडेज ऑफ नॉलेज सरस्वती ही फिर गॉडेज ऑफ लक्ष्मी बनती है। गॉडेज ऑफ नॉलेज, भगवान की नॉलेज की नॉलेज की महिमा है तो जरूर बच्चों की भी महिमा है। मम्मा की महिमा है तो बच्चों की भी महिमा है, क्योंकि बच्चे भी तो ज्ञान देने का काम करते हैं। प्रजा पिता की सब संतान ठहरे, मम्मा की संतान नहीं कहेंगे। ये बड़ा टेढ़ा क्वेश्चन है ना।
ब्रह्मा संतान
जब वो हमारी मम्मा है, हम उसके बच्चे नहीं है, ये भी कोई बात हुई? क्या बात करता है बाबा, हम ही मम्मा कहे जा रहे हैं उसको।
जो कहते जो
हाँ
जो कहते वही सही है भाई।
नहीं, वो कह दे तो सही है, परंतु आगे वाले जो बाहर वाले बैठे हैं वो मानेंगे कि हम मम्मा के बच्चे नहीं हैं?
वो होना चाहिए।
उनको कह के देखो, पागल है तू, क्यों कह रहा है फिर मम्मा भाई? फिर उसे मम्मा क्यों कह रहे हो, माँ क्यों कह रहे हो?
ब्रह्मा बाबा को,
हाँ जी,
ब्रह्मा बाबा
मतलब इस मम्मा के तो हम बच्चे नहीं है ना। बाबा ने लाइन क्या दी है, मतलब ये वंडरफुल लाइन है ना। प्रजापिता के सब संतान ठहरे, प्रजापिता जगत अंबा ब्रह्मा, वो हमारी माता भी है तो वो हमारा पिता भी है, हम उसके बच्चे ठहरे, परंतु इस मम्मा के सरस्वती के संतान नहीं कहेंगे,
पिता संतान नहीं कहेंगे, सही है।
हम इसको मम्मा कहेंगे, परंतु ये याद रखना है कि हम इसके बच्चे नहीं हैं। परमपिता परमात्मा को परमपिता कहेंगे, परंतु वो हमारे को पैदा करने वाला नहीं है।
हम्म।
कैसा चक्कर पड़ा था ये।
ये बड़ा चक्कर डाल रहा है।
हाँ, कहते हैं मैं तुम आत्माओं को पैदा नहीं किया, मैं तुम्हारा बाप हूं।
ना ना सही है, पैदा
मम्मा ने तुम्हें पैदा नहीं किया तो वो तुम्हारी मम्मा है,
वो जबरदस्ती बात बन रहा है।
परंतु ये प्रजापिता ब्रह्मा भी है और ये तुम्हारी माँ भी है,
मेल भी है और फीमेल भी है।
ये मेल भी है, ये फीमेल भी है।
ऐसा नहीं,
बताओ क्या, कौन, बताओ कौन टिकेगा ऐसे ज्ञान के आगे, समझेगा कि हाँ ठीक है, इसकी बात ठीक है।
सही है, समझने वाला टिकेगा, समझने वाला टिकेगा।
हाँ, हम फंस गए हैं, हम ये उल्टे सुलटे ज्ञान में आके रम गए हैं, फंस गए हैं, हमारे को समझ में आ गया है और बाकी कोई सीधी जगह से नहीं, इसलिए तो बेचारे नहीं फंसते, कहते हैं इनकी बात समझ में नहीं आती।
आत्माएं थे और नहीं,
बगैर दिमाग की डिग्री दे रहा है ये।
हाँ, <laughs> बिना डिग्री के दवा दे रहा है ये। ठीक बात।
बिना पढ़ाई, बिना पढ़ाई के, बिना पढ़ाई के डिग्री
हाँ, किसी के पास पढ़ा नहीं, इसको किसी ने सिखाया नहीं, इसको किसी ने पढ़ाया नहीं, किसी ने सिखाया नहीं, इसको किसी ने पैदा नहीं किया, और उसके बाद जो है ना सबको पढ़ाया जा रहा है, डिग्री भी नहीं है और पढ़ाया जा रहा है। और हम भी कितने सियाने हैं, हम भी कितने सियाने हैं, पढ़े जा रहे हैं, पढ़ा दे भी तो सारी पढ़ा दे, हम तेरे पास रोज पढ़ने आएंगे, दिन में दो बार भी पढ़ लेंगे, चार बार भी पढ़ लेंगे।
पास सबसे बड़ी डिग्री नॉलेज की डिग्री, ज्ञान का सागर है,
हाँ जी।
ज्ञान का सागर है
प्रजापिता ब्रह्मा के मुख कमल की ये है संतान, तुम सब ईश्वरीय संतान निश्चय करते हो। ईश्वर बाप कहते हैं मैं बच्चों के सन्मुख, बच्चों के ही सन्मुख होता हूं, मैं बच्चों के ही सम्मुख होता हूं, वो ही मुझे जानते हैं।
बच्चों
तो जगत अंबा है गॉडेज ऑफ नॉलेज, ज्ञान की देवी। ये सहज RajaYoga की नॉलेज है ना, ना कि शास्त्रों की, ना कि ये जो नॉलेज है ये क्या है, राज, सहज RajaYoga की नॉलेज है।
ज्ञान
जो बाबा आके हमें ज्ञान दे रहे हैं ये है सहज राजयोगी बनने का ज्ञान, जो <clears throat> किसी भी शास्त्र के अंदर नहीं।
नहीं है।
किसी भी शास्त्र के अंदर नहीं है। और कमाल की बात यह है कि मेरे पास एक बहन आई और उसने आके बताया कि मैं दो तीन गुरुओं के पास गई, बड़े बड़े जगत गुरु सदगुरु बने हुए हैं ना, उनके पास गई। उन्होंने तो कहा कि राजयोग कोई सिखा, Meditation कोई सिखा, राजयोग नहीं, Meditation कोई सिखा ही नहीं सकता। और आपने लिखा हुआ है Meditation सीखने के लिए आओ फ्री, आप कैसे सिखाओगे Meditation? वो तो कहते सिखा नहीं सकता। और बाबा ने मुरली में कहा जो राजयोग मैं सिखाता हूं वो दुनिया में कोई नहीं सिखा सकता।
हम्म।
मैंने कहा बिल्कुल कोई भी नहीं सिखा सकता,
बाबा सही कह दिया।
मैं भी नहीं सिखा सकता। सीखेंगे तो आप परमात्मा से, मैं तो सिर्फ आपको राजयोग सीखने का रास्ता बता सकता हूं उतना जितना मुझे समझ में आया है।
आया।
बाकी तो आपको ही सीखना है और परमात्मा से सीखना है। परमात्मा से सीखने के रास्ते पर, सड़क पर मैं खड़ा करने में सहयोग दे सकता हूं। कितनी मतलब दुनिया वाले जो बड़े-बड़े गुरु बने बैठे हैं वो भी इस बात को समझते हैं, पर तो उनके पास रास्ता नहीं है बेचारों के पास। गॉड ने इनको नॉलेज दी और ये गॉडेज कहलाई। भगवान ने आके इसको ज्ञान दिया तो ये देवी बन गई, ज्ञान की देवी बन गई। जगत अंबा तो माता ठहरी। फिर दूसरे जन्म में गॉडेज ऑफ वेल्थ, अगले जन्म में वो फिर क्या बनती है? धन की देवी लक्ष्मी बनती है। ज्ञान की देवी सरस्वती फिर क्या बनती है? राज राजेश्वरी, धन की देवी लक्ष्मी बनती है, जिससे मनुष्य भीख मांगते, पैसे दे दे,
देव देव।
पैसे दे दे, लक्ष्मी की आरती करेंगे रोजाना। जिनको पैसे चाहिए वो लक्ष्मी की आरती करेंगे, लक्ष्मी के यंत्र बना के बांधेंगे, पता नहीं क्या क्या करेंगे। तो सिद्ध हुआ, एक और गणेश को भी चिपका देते साथ में, लक्ष्मी भी गणेश के बिना ना खुश हो गए, इसलिए गणेश को भी चिपका देते हैं।
हम्म।
जोड़ा चाहिए।
तो सिद्ध हुआ बाप द्वारा जगत अंबा को राजयोग का वर्षा मिलता है। तो गणेश क्या है लक्ष्मी का? जोड़ा तो बना दिया आपने, यहां से गलतफहमी भी हो जाती है।
हम्म।
गणेश और लक्ष्मी का आपस में रिश्ता क्या है?
नहीं
लक्ष्मी माँ है, गणेश बेटा है।
ओहो, ये तो बहुत
पार्वती
हाँ, क्योंकि लक्ष्मी नारायण की कोई संतान हुई नहीं, तो पार्वती ने कहा कोई बात नहीं, हमारे तो दो है, एक तू ले ले।
गड़बड़ है।
दो
कार्तिक और गणेश है ना, हमारे पास तो दो है, तो एक तू ले ले, बस खुश रहे। गोद कर दिया उसको, गोद दे दिया, ले ले। तो लक्ष्मी ने उसको गोद लिया, इसलिए वो उसका बेटा है।
भाई हम तो सोच रहे पति,
कहानियां गड़बड़ है ना, मतलब दुनिया वाले ऐसी गपोड़ कहानी <laughs> सुनाते हैं, दुनिया के पूरा शास्त्रों में बेड़ा गर्क हो जाए, सोचता रह जाए कि क्या रिश्ता है इनका, क्या बात है।
हम तो जोड़ा में पति पत्नी ही समझ रहे हैं।
हाँ, मतलब ये इसलिए जोड़ा बोला तो मेरे को इसलिए आया कि बात मैं बता दूं कि दुनिया वाले उसे पति पत्नी नहीं कहते, उसे माँ बेटा कहते हैं, और ये सबको पता नहीं है।
हाँ नहीं, बात तो फिर पार्वती है,
पार्वती माँ है बेचारी, लक्ष्मी का बेटा ना हुआ, कोई भी संतान हुई लक्ष्मी नारायण की ना, फिर इसलिए तो गोद लिया ना।
नहीं हुआ तो गोद ले लेती,
<laughs> भाई
तो पति को गोद लेती है क्या?
पति को नहीं गोद लिया, गणेश बेटा है, मैं यही तो कह रहा हूं, गणेश पति नहीं है, गणेश की तो दो पत्नियां हैं।
ये भी आज पर्दा बंद, ये आज पर्दा हट गया है,
रिद्धि सिद्धि
हाँ हाँ, मतलब हाँ, रिद्धि और सिद्धि गणेश की दो पत्नियां हैं, चार बच्चे हैं गणेश के, ठीक है क्या नहीं?
ये भी आज पर्दा हट गया,
दो दो
शुभ और लाभ और पत्नी ऐसे कुछ नाम रखे हुए हैं, तो मतलब उनके चार बच्चे हैं, तो इसके जो है ना गणेश की जो है ना दो पत्नियां हैं। अब समझ में आया?
आ गया, आ गया।
हाँ, मतलब ये दुनिया वाले कुछ कुछ बातें ऐसी लिख देते हैं जो समझ में भी ना आए। नॉलेज सोर्स ऑफ इनकम है, ये जो ज्ञान है ये आमदनी का जरिया है, ये है सच्ची कमाई जो सच्चे बाप द्वारा होती है। सच्ची कमाई तो सिर्फ बाप ही सिखा सकता है और कोई सिखा नहीं सकता। तुम अब नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार सच्ची कमाई कर रहे हो, तुम नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार सच्ची कमाई कर रहे हो। अगर पढ़ाई नहीं करते तो उनकी सच्ची कमाई नहीं होती। यदि आप पढ़ाई नहीं करते हो, मुरली ही नहीं सुनेंगे, तो फिर कमाई सच्ची कैसे होगी? उन्नति नहीं होगी। संग तारे कुसंग बोड़े, संग खराब होगा, पढ़ेंगे नहीं तो नापास हो पिछाड़ी में बैठे रहेंगे, पिछाड़ी में बैठे रहेंगे। टीचर जानता है इनका क्या कारण है, बाप नहीं जानता है। हाँ, इतना बाप जरूर समझेगा कि पढ़ाई कम की है, जरूर खराब संग है। पढ़ाई कम की है तो जरूर इसका संग क्या है, खराब है, जिसके कारण ये नापास हो पड़ते हैं। समझो आपस में प्यार है, समझ लो कि आपस में प्यार है, दोनों नहीं पढ़ते हैं, प्यार तो है ना उनका, आपस में प्यार है, परंतु दोनों नहीं पढ़ते हैं, तो एक दो को कहां पहुंचाएंगे?
नरक
ऊपर पहुंचाएंगे कि नीचे पहुंचाएंगे?
रसातल में ले जाएंगे, बॉटम में ले जाएंगे, पताल में ले जाएंगे एक दूसरे को, क्योंकि एक बाप के सिवाय कोई भी नहीं है जो चढ़ती कला में ले जाए। एक परमात्मा का ही संग है जो हमें चढ़ती कला में ले जाएगा, बाकी दुनिया में जितने भी हैं वो रसातल में पहुंचा दे। बाप समझते हैं कि ये पढ़ते नहीं, इनको अलग करना चाहिए। पढ़ाई बिगर मनुष्यों को कहा जाता है बेसमझ, पढ़ाई के बिगर मनुष्यों को कहा जाता है बेसमझ। पढ़ते हैं तो कहेंगे समझदार, भगवान की मत पर नहीं चलते तो कहा जाएगा यह सौतेला बच्चा है, ये सौतेला बच्चा है, परंतु वे अर्थ को नहीं जानते। तुम जानते हो कोई नहीं पढ़ते हैं तो फिर पतित के पतित ही रह जाएंगे, फिर पतित के पतित ही रह जाएंगे, नापास हो बागंती हो जाएंगे, नापास होकर क्या हो जाएंगे, बागंती हो जाएंगे।
भगवती
बाप कहते हैं अहो रावण,
ओहो
तुम हमारे बच्चों को भी हप कर जाते हो। धमकी दे रहे, प्यार कर रहे, समझा रहे, क्या कह रहे, ये सोचना है।
रावण को दम दे
ओ रावण, तुम हमारे बच्चों को भी हप कर जाते हो, कितना शक्तिशाली हो। बच्चे शैतान की मत पर चल पड़ते हैं, श्री मत पर नहीं चलते।
ठीक
बच्चे शैतान की मत पर चल पड़ते हैं, श्री मत पर नहीं चलते हैं। अपने साथ प्रण करना चाहिए, कदम कदम हम बाबा की मत पर चलेंगे। जो श्री मत पर नहीं चलते उनको आसुरी मत वाला कहेंगे। बाबा समझ जाते हैं ये इतना ऊंच पद पा नहीं सकते, सकेगा, क्योंकि पढ़ता नहीं है तो ऊंच पद
सकते
पानी
किसको समझा नहीं सकेगा, तो कहेंगे रावण के वश है।
ठीक
योग नहीं है, योग नहीं है। जो बुद्धि शुद्ध हो जाए, बुद्धि का योग भी चाहिए। ईश्वरीय बच्चों की चलन बड़ी रॉयल होनी चाहिए, ईश्वरीय बच्चों की चलन बड़ी रॉयल होनी चाहिए। जमते जाम,
हम्म
किसको याद है जमते जाम?
वो है
हम्म,
जम के जाओ।
जन्म लेते ही होशियार राजा,
जन्म लेते ही।
जन्म होते ही मतलब पैदा होते ही राजा, जिसे कहते हैं क्या बोलते हैं, गोल्डन स्पून इन माउथ, सोने का चम्मच जैसे पैदा हुआ तो सोने का चम्मच मुंह में था, ठीक है ना। अंग्रेजी में कहते हैं गोल्डन स्पून इन माउथ, मतलब उसका मतलब होता है पैदा होते ही उसके पास राजा हो गया, राजा का बेटा है, पैदा हुआ तो राजा हो गया। परंतु कोई जमते जाम नहीं सीख, राजा पैदा नहीं होता। कोई पेट, जैसे और सिंपल भाषा में कहें कि कोई पेट से सीख के नहीं आता,
बिल्कुल।
आके पढ़ेगा, मेहनत करेगा तो सीखेगा ना। इसका मतलब ये है। तो कोई हो नहीं सकता कि पैदा होते ही बस समझे कि भी मैं ये बन गया हूं। इस कारण बाबा कहते हैं, क्योंकि दो मीनिंग हो जाते हैं ना, स्पून पर हर एक जब राजा के घर पैदा हुआ उसको तो समझ मिलेगा, राजा का बेटा है वो राजा बन जाएगा, परंतु राजा बनने के लिए उसे पढ़ना पड़ेगा।
हम्म।
राजा ही है उसके बाप के पास, परंतु राजा पढ़ेगा तो राजा बनेगा, नहीं तो राजा का बेटा होता हुआ भी सड़कों पर घूमेगा। किसी भी अमीर के घर पैदा हो, ज्ञानी के घर पैदा हो, परंतु तो हर एक को तो अपने ज्ञान से मिलना है ना। बाप की पोजीशन से उसको सुविधाएं संसारिक मिल सकती हैं, परंतु अपनी पोजीशन तो उसको अपनी मेहनत से ही बनानी पड़ती है। बाबा कहते हैं पांच विकार रूपी रावण पर जीत पानी है, श्रीमत पर। जो श्रीमत पर नहीं चलते तो बाबा कह देते ये आसुरी मत पर है। फिर उसमें कोई पांच परसेंट श्रीमत पर चलते, कोई दस परसेंट चलते, वो भी हिसाब है। तो जगत अंबा एक ही है, जगत अंबा है ब्रह्मा मुख वंशावली सरस्वती, ये उनकी, उनकी, उनका पूरा नाम है जगत अंबा सरस्वती। सरस्वती को ही सितार देते हैं। ये गॉडेज ऑफ नॉलेज जरूर उनकी संतान भी होंगे, उनको फिर तंबूरा होना चाहिए। भाई उसके पास सितार है तो जो उसके बच्चे बने कम से कम उनके पास छोटा सा तंबूरा तो होना चाहिए ना।
हम्म।
तंबूरा समझते हैं ना?
वो तबला
नहीं नहीं, तंबूरा होता है एक तार वाला, एक तारा, हाँ ऐसे तंबूरा होता है उसको तो, हाँ मतलब वो बनाए जाते हैं।
एक तारा, हाँ संतों के पास रहता है वो।
तंबूरा होना चाहिए, कभी वो उसके पास बड़ी सितार है तो जो उसके बच्चे बने उनके छोटी सितार तो होनी चाहिए ना। तंबूरा मतलब छोटी सितार समझ लो। देखो झाड़ में सरस्वती बैठी है। कहाँ है झाड़? देखो कहाँ से कहाँ ले गया बाबा, वो कल्प वृक्ष के नीचे, वहां ब्रह्मा बाबा भी और सरस्वती भी दोनों बैठे हैं।
दोनों बैठे
झाड़ में नीचे मतलब जड़ में सरस्वती बैठी है।
क्या कर रही है वहां बैठ करके? नहीं भी राजयोग सीख रही है। आज बाबा सिखाने वाला बता रहा है, मम्मा की सारी कहानी समझा रहा है, राजयोग सीख रही है। फिर ये जाकर लक्ष्मी बनती है, गॉडेज ऑफ वेल्थ, धन की देवी। इसमें हेल्थ, राजयोग, हेल्थ, वेल्थ, हैप्पीनेस सब आ जाता है। हेल्थ, वेल्थ, हैप्पीनेस। राजयोग सीखने से हेल्थ भी मिल गई, वेल्थ भी मिल गई और हैप्पीनेस भी मिल गई, सब आ जाता है। ये तो सिवाय परम पिता परमात्मा के कोई दे ना सके। ये तीनों चीजें कोई दे ना सके। हेवनली गॉड फादर वो है। अब देखो मम्मा सर्विस कर रही है, समझो कहाँ मम्मा को निमंत्रण दें तो पहले मम्मा के ऑक्यूपेशन को जाने, पहले मम्मा के ऑक्यूपेशन को जाने, पहले नॉलेज चाहिए ये कौन है। इसलिए जब भी कोई वक्ता आता है तो पहले उसका परिचय देते हैं ना, ये, ये फलानी जगह से आए हैं, ये पढ़ाई किया है इन्होंने, ये किया है, उनके बारे में जानकारी दी जाती है ना कि इन्होंने ये डिग्री ली, ये कोर्स किए, ऐसे किया, ऐसे किया, ऐसे ट्रेनिंग कराते हैं, इतना इन्होंने इनाम लिए, इतना ये लिया, उसके बारे में बताया जाता है ना। फिर उसके बारे में जो सुनने वाला होता है ना, फिर उतना ध्यान से उसको सुनता है, अच्छा ये तो बहुत बड़ा आदमी है, इसकी तो बात को ध्यान से सुनना चाहिए, क्योंकि लेक्चर देने से पहले इंट्रोडक्शन दिया जाता है ना। उसके लिए बाबा कह रहे हैं कि जहां भी मम्मा को बुलाया जाए तो पहले वहां उनको बताना चाहिए कि ये मम्मा कौन है, क्या है ये। दुनिया तो नहीं जानती। कहते हैं श्री कृष्ण को गाली मिली, परंतु ये तो हो नहीं सकता, इम्पॉसिबल है। सबसे जास्ती खाने, गाली खाने वाला कौन है?
शिव बाबा,
शिव बाबा। सबसे जास्ती खा, गाली खाने वाला है शिव बाबा। सेकंड नंबर में गाली खाने वाला कौन है?
ब्रह्मा बाबा,
प्रजापिता ब्रह्मा। श्री कृष्ण और ब्रह्मा, परंतु श्री कृष्ण को गाली दे ना सके,
वो तो सत्य गुण होता
श्री कृष्ण को गाली दे ना सके।
देना।
मनुष्यों को ये पता नहीं है कि सरस्वती गॉडेज ऑफ नॉलेज भविष्य में राधे बनती है, स्वयंवर के बाद वो लक्ष्मी बनती है, गॉडेज ऑफ वेल्थ, धन की देवी। उनमें हेल्थ, वेल्थ, हैप्पीनेस सब आ जाता है। तुमको समझाने का बड़ा नशा चाहिए, मम्मा कौन है। आज सारी बात मम्मा पर है, समझाने का तुम्हें नशा चाहिए, मम्मा कौन है। आज सबसे बड़ी बात क्या है कि मम्मा को, मम्मा हमारी माँ नहीं है, मम्मा कौन है ये सबको बताना है कि मम्मा हमारी माँ नहीं है।
नहीं है।
मम्मा कैसे ज्ञान की देवी है ये समझाना पड़े। ये सरस्वती ब्रह्मा की बेटी है, मुख वंशावली है, भारतवासी कुछ भी जानते नहीं, नॉलेज ही नहीं, अंधश्रद्धा बहुत है। ब्लाइंड फेथ में भारतवासी बहुत है। पूजा किसकी करते हैं ये भी नहीं जानते। क्रिश्चियन अपने क्राइस्ट को जानते हैं, सिख लोग जानते हैं कि गुरु जन, गुरु नानक ने सिख धर्म की स्थापना किया। अपने धर्म स्थापक को जानते हैं, सिर्फ भारतवासी हिंदू नहीं जानते। भारतवासी हिंदू नहीं जानते, अंधश्रद्धा से पूजा करते रहते हैं, ऑक्यूपेशन का कुछ भी पता नहीं है, कल्प की आयु बड़ी करने से कुछ भी समझते नहीं। इस्लामी, बौद्धि आदि बाद में आए हैं, उन्हों के आगे जरूर ये देवताएं होंगे, उन्हों का भी इतना समय होगा, इतने और सब धर्मों का को आधा कल्प लगता है। इतने सब धर्मों को क्या लगता है? आधा कल्प लगता है। तो इस एक धर्म को भी आधा कल्प देना पड़े। लाखों वर्ष तो कह नहीं सकते, लाखों वर्ष तो कह नहीं सकते। तुम जगत अंबा के मंदिर में जाकर समझाएंगे इस गॉडेज ऑफ नॉलेज को, ये नॉलेज किसने दी? ऐसे तो नहीं कहेंगे श्री कृष्ण ने जगत अंबा को नॉलेज दी, ऐसे तो नहीं कहेंगे कि श्री कृष्ण ने जगत अंबा को नॉलेज दी, परंतु ये भी समझा वे सकेंगे जिनकी प्रैक्टिस अच्छी है, जिनकी प्रैक्टिस अच्छी है। कोई कोई को तो देह अभिमान बहुत है, कोई ना कोई मित्र संबंधी आदि याद पड़ते रहते हैं। बाप कहते हैं औरों को याद करेंगे तो मेरी याद भूल जाएगी।
जाएंगे।
तुम गाते भी हो और संग तोड़ एक संग जोड़ेंगे, और संग तोड़ एक संग जोड़ेंगे।
जो
वे तो अब यहां बैठे हैं, बाबा हम आपके, आपकी मत पर चलेंगे, ऐसा कोई कर्म नहीं करेंगे जिससे नाम बदनाम हो। बहुत बच्चे ऐसे ऐसे काम करते हैं जिससे नाम बदनाम होता है।
बदनाम हो।
जब तक कोई समझे तब तक गाली देते रहते।
ठीक।
नाम भी तो बाला हुआ, अहो प्रभु तेरी लीला गाई है ना, ना गालियां निकाली, परंतु ये भी तो कहा हे प्रभु तुम्हारी लीला अद्भुत न्यारी है।
न्यारी।
परंतु बच्चे समझ सकते हैं और कोई जानते नहीं। बाप कहते हैं बच्चे मैं तो निष्काम सेवा करता हूं, अपकारियों पर भी उपकार करता हूं, भारत को ही सोने की चिड़िया बनाता हूं, नंबर वन उपकार करने वाला हूं। शिव बाबा कहते मैं हूं नंबर वन उपकार करने वाला हूं, परंतु मनुष्य, परंतु मनुष्य मुझे सर्वव्यापी कहकर गाली देते।
मनुष्य
मुझे क्या कह देते हैं?
सर्व
सर्वव्यापी कहकर गाली देते हैं। मैं तो तुम बच्चों को नॉलेज देता हूं, तो इस ज्ञान यज्ञ में आसुरी संप्रदाय के विघ्न बहुत पड़ते हैं। जो आसुरी विचारों के लोग हैं ना, उनके विघ्न बहुत पड़ते हैं। कौन है आसुरी संप्रदाय के जो विघ्न डालते हैं?
रावण के बच्चे।
हाँ, जो बाबा के कहना नहीं मानते, बाबा का ज्ञान नहीं सुनते, जो बाबा के बच्चे नहीं बनते, बाबा की बात ही नहीं करते, वो सारे रावण है, सावर सारे असुर है ना।
रावण के बच्चे।
सिर्फ बाबा का कहना मानने वाले, बाबा की श्रीमत पर चलने वाले ही देवता बनेंगे। जो नहीं चलेंगे वो कैसे देवता बनेंगे? मतलब जो बाबा की श्रीमत पर नहीं चलता, एक ही तो बाप है, बस सीधा फैसला करना है। जो बाप का कहना नहीं मानता वो असुर। बाप तो समझाते हैं, जो बच्चे अच्छी तरह नहीं समझते उनके कारण ही तो किचड़ा पड़ता है। मान लो क्लास में आ रहा है पर तो वो बाबा का कहना नहीं मान रहा है, तो उसका भी संग करना क्या है? वो डुबोएगा, वो तो सबसे ज्यादा खतरनाक है, वो तो मीठा जहर है।
वेरी डेंजर।
हाँ, फिर बाहर वाले तो पहले से पता है दुश्मन है, पर तो दुश्मन घर में आके घर का, घर के राज को जानने वाला वो तो फंस, मारेगा ना, वो तो रोज आना उल्टा फंसाएगा। उनके कारण ही किचड़ा पड़ता है, ग्लानि कराते हैं। कई बच्चे तो बहुत अच्छी सर्विस करते हैं, कई डिसर्विस भी करते हैं। एक तरफ कई कंस्ट्रक्शन करते हैं तो एक तरफ डिस्ट्रक्शन भी करते हैं, क्योंकि ज्ञान नहीं है, क्योंकि ज्ञान नहीं है। ये सूर्यवंशी चंद्रवंशी राजधानी स्थापन हो रही है। जो पूरी रीति नहीं समझते हैं उनको समझाना है। तरस तो पड़ता है ना, बाप का बनकर और वर्षा नहीं लिया तो वह क्या काम का रहा।
बाप मिला है तो पूरा पुरुषार्थ कर वर्षा लेना चाहिए, श्री मत पर चलना चाहिए। ऐसा कर्तव्य नहीं करना है जिससे बाप की ग्लानि हो। बाप जानते हैं काम क्रोध ये महाशत्रु हैं, ये नाक कान से पकड़ते रहते हैं, ये तो होगा, उनसे पार जाना है। कोई तो नाम रूप में फंस पड़ते हैं, सब बच्चे तो एक जैसे नहीं होते।
होते नहीं।
बाप फिर भी सावधान करते हैं, खबरदार रहना, ऐसे कर्तव्य कर अगर निंदा कराएंगे तो पद भ्रष्ट हो पड़ेंगे। रुस्तम के साथ माया भी रुस्तम हो लड़ती है। बाप को याद करते करते माया का तूफान कहाँ ले जाता है। बच्चे कोई सच बताते नहीं। प्रॉब्लम यह है कि बच्चे कोई सच बताते नहीं, राय भी नहीं लेते। अविनाशी सर्जन से कुछ भी छिपाना नहीं है। अगर बताते नहीं है, बाबा को बताते नहीं है तो और ही गंदे हो जाते हैं। ऐसे नहीं बाबा जानी जाननहार है, सब समझते हैं, नहीं तुम तो अवज्ञा करते हो, वे आकर बताओ शिव बाबा मेरे से ये भूल हुई, क्षमा चाहता हूं। क्षमा नहीं लेते तो भूलें होती रहेंगी। क्षमा भी मांगी फिर भी भूल करते रहे, फिर क्या होगा? गोया अपने सिर पर पाप चढ़ाते रहते हो। बाप तो समझाते हैं कल्प कल्पांतर के लिए अपने पद को भ्रष्ट ना करो, क्योंकि ये नहीं कि इस कल्प में हमारा पद भ्रष्ट हो गया तो अगले कल्प में हम अपना पद बना लेंगे, नहीं, कभी भी नहीं बना सकेंगे।
ड्रामा में हो जाए।
अगर अभी ऊंच पद नहीं बनाएंगे तो कल्प कल्पांतर ऐसा हाल होगा। ये नॉलेज है, बाबा जानता है कल्प पहले माफिक राजाई स्थापन हो रही है। बाप दादा जास्ती समझ सकते हैं, ये फिर भी मुरब्बी बच्चा है। ब्रह्मा क्या है? फिर भी मुरब्बी बच्चा है। माताओं की महिमा बढ़ानी है, माताओं को आगे रखा जाता है, गोपों को समझाते हैं, उनको आगे ले आओ। गोप भी बहुत सर्विस कर सकते हैं, चित्र लेकर समझाओ, ऊंचते ऊंच ये भगवान है। फिर है, फिर है त्रिमूर्ति, फिर है त्रिमूर्ति, ब्रह्मा विष्णु शंकर। उनमें भी ऊंच कौन?
उसका नाम है, सब कहेंगे प्रजापिता ब्रह्मा, जिसके द्वारा वर्षा मिलता है। शंकर व विष्णु को पिता नहीं कहेंगे, उनसे कोई वर्षा नहीं मिलता। प्रजापिता ब्रह्मा इनको कहा जाता है, इनसे क्या वर्षा मिलता है? ब्रह्मा है शिव बाबा का बच्चा, शिव बाबा है ज्ञान का सागर, हेवन स्थापन करने वाला, स्वर्ग स्थापन करने वाला, तो जरूर हेवन के लिए शिक्षा मिलती है। ये राजयोग के लिए मत है, के लिए मत है। ब्रह्मा द्वारा बाप श्रीमत देते हैं। ये है देवता बनने के लिए। Brahma Kumari so Shri Lakshmi goddess of wealth. वे ब्रह्मा, वे देवी देवता, निराकारी दुनिया में सब आत्माएं, निराकारी दुनिया में सब आत्माएं हैं।
सब
बच्चों को समझाते तो बहुत है, परंतु समझने वाले कोई समझे। मनुष्य तो ब्लाइंड फेथ से संन्यासी गुरु के फॉलोवर्स बनते हैं, उनसे क्या मिलेगा? क्या मिलेगा ये भी नहीं जानते, ये भी नहीं जानते हैं। टीचर तो फिर भी जानते हैं कि पदवी पाएंगे, बाकी जिसके फॉलोवर्स बनते हैं उनसे क्या प्राप्ति है, कुछ भी नहीं जानते। ये है अंधश्रद्धा। फॉलोवर्स तो, तो है ही नहीं, ना वे बनाते और ना तुम उनके जैसा बनते हो। एम ऑब्जेक्ट क्या है, कुछ भी नहीं जानते, कुछ भी नहीं जानते। अच्छा अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार नंबर एक, संग दोष से सदा बचे रहना है, संग दोष से सदा बचे रहना है। सच्ची पढ़ाई पढ़कर सच्ची कमाई का स्टॉक जमा करना है। कदम कदम पर बाबा की श्रीमत पर चलेंगे, ये अपने साथ प्रण करना है। वरदान, सर्व फरियादों की फाइल को समाप्त कर फाइन बनने वाले। फाइल को खत्म करो। फाइल खत्म करना माना आज ये दे दो बाबा, ये कर दो बाबा, ये कर दो, ये फरियादों की फाइल क्या कर दो, बंद। अपने आप को सुधारना शुरू कर दो, फाइन बनाओ, श्रेष्ठ बनाओ, कर्म योगी बन जाओ।
जैसे आत्मा और शरीर कंबाइंड है तो जीवन है, ऐसे कर्म और योग कंबाइंड हो। जीवन कब तक है? जब आत्मा शरीर में है। आत्मा शरीर दोनों में से अलग हो गए तो जीवन समाप्त हो गया। कर्म और योग ये कंबाइंड हो, दो तीन घंटा योग लगाने वाले योगी नहीं। क्या बाबा कह रहा है?
योग लगाने वाले योगी।
क्या कहा है बाबा ने? क्या कहा है?
परम संन्यासी योग लगाने वाले योगी नहीं।
हाँ,
परम संन्यासी योग लगाने वाले योगी।
अरे भाई सुने नहीं, दो तीन घंटा योग लगाने वाले योगी नहीं। जो दो तीन घंटे बाबा रूम में बैठकर योग लगाते हो वो योगी नहीं। खत्म कर दिया आज बात सारी। अभी तक तो चित्र हटाए थे, ठीक है नहीं, लाइट हटाई थी, गीत हटाए, कमेंट्री हटाई, विजुअलाइजेशन हटाया, और आज ये भी हटा दिया कि दो तीन घंटे बाबा रूम में बैठकर अपना पेट खराब करते हैं, शरीर खराब करते हैं, वो भी योगी नहीं। बस अब क्या करेंगे? लेकिन योगी जीवन वाले कौन से चाहिए योगी? जिनका जीवन योगी हो, उनका योग स्वतः और सहज होता है। वह हर काम करते हुए बाबा की श्रीमत पर काम कर रहे हैं तो वो सहज योगी हैं। उनका योग टूटता ही नहीं। वो कोई काम बाबा की श्रीमत के बिना कर ही नहीं रहे, तो योगी हैं, वो सहज योगी हैं। उनको क्या जरूरत है कि कमरे में जाके बैठे? हाँ, बैठना है केवल बाबा की श्रीमत को अच्छी तरह समझने के लिए, जब लग रहा हो कि ये काम कैसे होगा, नहीं समझ में आ रहा तो थोड़ा बाबा की श्रीमत पर मंथन करें, अपने संस्कारों को बदलने के लिए बैठे और अपने संस्कारों को बदल करके ही उठे बाबा की श्रीमत के अनुसार। बस आज के बाद हम ऐसे ही करेंगे, क्योंकि चलते फिरते संस्कारों को परिवर्तन नहीं कर सकते। मेहनत करनी पड़े, उन्हें कोई भी फरियाद करने की आवश्यकता नहीं। वो बाबा से कहेंगे नहीं, बाबा ऐसे करो, बाबा ये बताओ, बाबा वो क्या करूं, ऐसे क्या करूं, ऐसे क्या करूं। बाबा ये सुनता नहीं और इसका कुछ करता नहीं। बाबा ने श्रीमत दे दी है, उस श्रीमत को समझो और उसके अनुसार सारा दिन चलो। याद में रहने से सब कार्य स्वतः सफल होते जाते हैं। फाइन बनने वाले के सब फाइल खत्म हो जाते हैं। जो फाइन बनते हैं, फाइन जुर्माने वाला फाइन नहीं है, ये फाइन है बेस्ट बनने वाला, अच्छा बनने वाला, बहुत सुंदर बनने वाला।
फाइल खत्म हो जाते हैं, क्योंकि योगी जीवन सर्व प्राप्तियों की जीवन है। योगी वो है जिसको सब कुछ प्राप्त हो गया। स्लोगन, हर समय करावनहार बाप याद रहे। जो बाबा करा रहा है वही मैं कर रहा हूं, तो मैं निरंतर योगी, तो मैं निरंतर योगी। जो बाबा करा रहा है वो मैं कर रहा हूं, तो मैं निरंतर योगी हूं। अच्छा, ओम शांति। और विस्तार से जानने के लिए प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय के किसी भी सेवा केंद्र पर संपर्क करें। और यदि कोई प्रश्न है तो 9213106986 पर केवल टेलीग्राम करें, 9650692270 पर केवल व्हाट्सएप करें, फोन नहीं। ओम शांति।